प्रतेख माह के पक्ष की चतुरदशी तिथी को मासिक शिवरात्री का व्रत रखा जाता है यह तिथी भगवान शिव को समर्पित होती है इसलिए इस दिन भगवान शंकर की विधिविधान से पूजा की जाती है धार्मिक माननेताओं के अनुसार भगवान शिव की पूजा करने से सभी रुके वेकारिय बन जाते हैं और सुख सम्रद्धी की प्राप्ती होती है हिंदू पंचांग के मताबिक आज शाम साथ बच कर टीस मिनट तक त्रेयो दशी रहेगी और उसकी बाद चतूर दशी लगेगी आज मासिक शिवरात्री के दिन प्रीती और आईश्मान दो शुभ योग बन रहे हैं जोति शास्र के अनुसार मासिक शिवरात्री के दिन प्रीती वा आईश्मान योग में भगवान शिव की पूजा करना विशेई शफलताई माना जाता है कहा जाता है कि इस योग में किये गई कारियों में सफलता हासिल होती है मासिक शिवरात्री के पूजन विधी की बात की जाये तो बता दें आपको श्रद्धालूओं को शिवरात्री की रात को जाक कर शिवजी की पूजा करनी चाहिए मासिक शिवरात्री वाले दिन आप सुर्योदे से पहले उठकर स्नान इत्यादी के बाद किसी मंदिर में जाकर भगवान शिव और उनके परिवार यान देवी पारवती, गनीश, कार्तिक, नंदी शिव जी की पूजा करें पूजा के दोरान शिवलिंग का रूद्रा विशेक, जल, शुद्गी, दूद, शक्कर, शहद, दही इत्यादी से करें शिवलिंग पर बेल, पत्र, धतूरा और श्रीफल चड़ाएं अब आप भगवान शिव की धूप, दीप, फल और फूल इत्यादी से पूजा करें अगले दिन भगवान शिव की पूजा करें और दान इत्यादी करने के बाद अपना व्रत खुल भगवान शिव की इन मुहूर्त में करें पूजा ब्रह्म्य मुहूर्त दस माई 3.69 म. से 10 माई 4.42 म. अभिजीत मुहूर्त 11.49 म. से 12.32 म. वीजय मुहूर्त 2.19 म. से 3.12 म. गोधिल मुहूर्त 6.32 म. से 6.56 म. अमरितकाल 2.49 म. से 4.56 म. निशिता मुहूर्त 11.44 म. मुहूर्त दस माई 5.25 म. अमरित दस माई तक इन मुहूर्त में ना करें भगवान शंकर की पूजा चलिए बताते हैं यह मुहूर्त क्या क्या है राहुकाल 5.05 म. से 6.45 म. पिम तक यमगंड 12.05 म. से 1.45 म. पिम तक गुलिक काल 3.25 म. से 5.05 म. पिम तक 4.45 म. से 5.50 म. पिम तक गंड मूल पूरे दिन 12.05 म. से 5.25 म. पिम तक पंचक 5.25 म. से 5.29 म. पिम तक बता दें आपको अमें पूरी जानकारी वेप्साइट्स और अनुजब हों जब हों से प्राप्टी यह जानकारी आपको कैसे लगी आप हमें के मिलंबॉक्स में कर जागूगे लाइं नेक्स योई में स्पिछक्षकून प्रपॉर्ट एंट